देखे, दितिये चर्ण में आज लोकसभा के तेरा राज्यों के नवासी लोकसभा छेत्रों में चुनाओ आज साइकाल संपन हो जाएगा कुल मिला करके एक सो एक्यानवे सीटों पर आज साइकाल तक चुनाओ की प्रक्रिया संपन हो चुकी होगी देश के अंदर जो उत्सा है, देश के अंदर लोगों के मन में मोदी जी के दस वर्स के कारियों को ले करके जिस प्रकार की उमंग है, एक सकारात्मक माहोल है उसको देखते वे हम कह सकते हैं कि प्रधान मंत्री मोदी जी के कारियों को जनता जनार्दन का पुरा स्रीबात प्राप्त हो रहा है और फुरे देश के अंदर फिर एक बार मोदी सरकार के संकल्प को पुरा करने में मदद मिलेगी, देश कारे को देखना चाता है और मोदी जी ने दस वर्ष में देश को एक नई दिसा दी है दस वर्ष का उनका एक कारेकाल देश भारत के स्वतंद्र भारत के इत्यास का यह एक स्वर्णिम युग है, स्वर्णिम कारेकाल है हर एक सेक्टर में देश ने कुछ नया करके दिखाया है और भारत आज दुनिया के अंदर एक धमक के साथ तेजी के साथ बढ़ती भी अर्थव्योस्ता की रूप में भी अस्तापित हुआ है इसलिए उसका लाब भारतिय जनता पार्टिय को प्राप्त होगा और मेरा इमाना है कि मोदी जी के नित्रतों में चार जून को जब पैणा माएंगे तो प्रचंडो बहुमत के साथ बारतिय जनता पार्टे और NDA की सरकार फिर से तीसरी बार मोदी जी के नेक्तिक्तों में बनेगे मुद्धी जी ये देखा जा रहा है कि इन चुनाओं में भी जो विकास के मुद्धे थे वो दीरे दीरे गायब होते जा रहे हैं उनकी जगे इतर ने इशूज और नॉन रेलिवेंट इशूज और हम कह सकते हैं कि वह अपनी जगा लेते जा रहे हैं यह मुद्धे कहां मोदी की गारंटी जो विकास, सुसासन और सुरक्सा से जुड़े वे थे इनी मुद्दों को हम लोगों ने जनता जनारदन के सामने रखा था और पहला चर्ण इसी दिसा में आगे बढ़ा था लेकिन इसी दोरान पहले चर्ण के ठीक पहले कॉंग्रेस और इन्डी गढवंदन का जो सबसे बड़ा जो सयोगी है वहां कॉंग्रेस पार्टी का गोशना पत्र सामने आ गया कॉंग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टों में जिन बातों का उलेक किया है वह भारत जैसे दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र के लिए बहुत खतरनाक संकेत करता है और चूंकि कॉंग्रेस का इत्यास इस पूरे मामले में हमेशा संदिक्द रहा है तो स्वाभाई कुरुप से ये मुद्दे प्रासंकिक हो जाते हैं हमने विकास के मुद्दे पर पिसले दस वर्स में मोदी जी के जो कारे हुए इंफ्रस्ट्रक्चर के चेत्र में सुरक्सा के चेत्र में आत्म निर्भर भारत के लिए गरीब कल्यानकारी योजनाई थी इनी मुद्दों को लेकर के हम तो चुनाओं में गए थे लेकिन उनके मैनिफेस्टों ने हमारा ध्याना करसित किया इस और आपने देखा होगा कॉंग्रेस के एक सलाकार की रूप में सेम पित्रोदा उनका बक्तब सबने पढ़ा कॉंग्रेस ने इससे पहले यूपिये गॉवर्मेंट के दोरान रंगनाद मिस्त्रा कमीटी और सच्चर कमीटी की रिपोर्ट कॉंग्रेस ने की थी करनाटक में कॉंग्रेस नेत्रुत्व की सरकार है और करनाटक की कॉंग्रेस नेत्रुत्व की सरकार ने जिस तरीके से पिछड़े वर्ग की अरक्षन के लाब में जबरदस्ती मुस्लिमों को गुशेड करके और उनके अधिकारक में बंदर बांट करने और उसमें लूट क करने की सुरुवात प्रारंब की है यह सभी संदे पैदा करता है एक है दूसरा जो विरासत टैक्स की वाद कॉंग्रेस कर रही है कि यह भी एक खतरना के सारा है कि गरीबी एक जटके में गरीबी हटाएंगे इसके लिए वे हर संपत्ती का सर्वे करवाएंगे एक्सरे कराएंगे इस प्रकार का बक्तब में कॉंग्रेस दे रही है कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो इस बात का उलेक कर रहा है और फिर उसके मात्यम से हर एक संपत्ती को यह लोग अपने कबजे में लेकर के यानि दोनों चीजे हैं एक तरफ ये लोग देश के अंदर मजभी आधार पर देश के विभाजन की आधार सिला रखना चाते हैं दूसरी तरफ किसी ने मेहनत से अगर अपनी संपत्ती अरजित की है घर बनाया है कोई प्रॉपर्टी बनाई है खास तोर पर अमारी माताई बेहने अपने लिए जेवर खरीदती हैं उसको ये अपने अधिकार में ले ले लेंगे विरासत जो बाप दादों की कमाई है उसका आधा ये लोग हड़प लेंगे और तीसरा बैक्तिक कानून प्रस्नल लौ को पुना लागू करने की बाद तीन तला की कुपर्था को मोदीजी ने समाप्त किया ये कहते हैं हम फिर से लागू करेंगे यानि मेलाओं का इससे बड़ा अपमान होई नहीं सकता तो सौभाही कृप से इस देश का विभाजन जिन कार्णों से हुआ था अगर कोई राजनितिक दल आज के दिन पर भी उन मुद्दों का उलेक करते भे देश को उधर ले जाने का प्रयास करेगा तो उसका विरोध हर हाल में होगा भारत के अंदर नकसल बाद पूरी तरह समाप्ति की ओर है अगर नकसल ये और मावादी प्रविटि को फिर से भारत के अंदर पनपाने का प्रयास होगा उसका पुरजोर विरोध होगा भारतिय जन्ता पार्टी इसको कताई स्विकार नहीं कर सकती देश के अंदर यहां की जन्ता जनारदन की संपत्ति पर भरस्टाचारियों की संपत्तियों के खिलाब कारवाई पहले से सरकार कर रही है उनके एक एक पाई का हिसाब होगा लेकिन एक कॉमन मैन को प्रताडित करने के लिए उसके खोन पसीने की कमाई पर कोई डखेती डालने का प्रियास होगा तो इसको भारतिय जन्ता पार्टी स्विकार नहीं कर सकती है और कॉंग्रेस उसकोई सयोगी दल देश के राजनीति का तालिबानी करन करने के प्रियास कर रहे हैं और लोगों की संपती पर जो इनकी कुद्रिश्टी लगी भी है इसलिए ये मुद्दे आये हैं जो आजके प्रपेक्स में रिलिवेंट है और इन मुद्दों को इसलिए भारतिय जनता पार्टी पुर्जोर तरीके से उठा करके जनता जनारदन का ध्याना करसित कर रही है कि सत्ता से लोग अभी कोसों दूर है इनके मानसिकता क्या है आपके परती यह आप देख सकते हैं और इसलिए उस पर लगातार सरकार भारतिय जनता पार्टी ध्याना करसित कर रही है जनता जनारदन का कि जाकरुक हो जाओ ये लोग जिस मंसा के साथ आ रहे हैं इससे पहले कि इनके मंसा के इन रूप इन लोगों को सफलता अपराप्त हो इनके मंसोबों पर पानी फेरने का एक वक्त आपके पास है आपका एक वोट देश की तस्वीर और तकदीर को बदलने में निनायक साबित होगी और वह आपने 2014 में किया था क्योंकि 11-12-13 में ततकालीन केंद्रिय मंत्री पीच दंब्रम बार बार वरासर टैक्स की बात कर चुके थे आज वही बात तो सेम पित्रोदा कह रहे हैं इसलिए इन चीजों को ले करके आज फिर से जनता जनारदन को बार बार का जा रहा करते अपने वोट के माद्य में से पानी फेरने का काम करें अन्य था यह गरवंदन देश के लिए भी कॉमन में के लिए और आदियावादी के लिए भी भी वहंकर खत्रा पैदा कर सकता है